अधार मंत्री नरेंद्र मोदी डेश के चुनिंदा गेमर से उन्होंने मुलाकात की है वीडियो देखिए दो दिन पहले सुनने को आया कि हमें मोदी जी से मिलने का मौकान देख रहे तू फास्ट तू मुझे भी एकिन में रहा है सची बताओ तो कि मैं यहा हूँ वो एक्साइटमेट अंदर रखना है वो बहुत मुश्किल था मेरे लिग से पहले तो उनको देख कैसा लगा कि हमारे जो ड्रीम से वो रियालिटी में बदल गए I think that once in a life बला एक चीज हो गया जो मैं I think कभ भी नहीं भूल पा हूँगी He is a global leader. Getting to meet him is the same. But that moment, जब बस वो आ रहे है That was like a habit stop हो जाने वाल हो ममन तव स्वागत है आप सब का Once he came and sat in front of us, I'm sure सब लोग वंडर करे थे वेट Is it same person? जो हम TV पे देख ते है जब सामने बेटे थे तवी धक दक हो रहा था बट आप लोग एक दूसरे को मिलते हैं आप पहली बार मिलें नहीं मिलते हैं आप लोगों करना कारोबार है जब आपको सुचना मिली होगी तो क्या लगा आप लोगों को इस moment तक यखीन मी हो रहा था कि ये कुछ होने जा रहा है इसा मिन परले मिलेंगे तेरी हम लोग चलिवेट करेंगे कि मालम नहीं कैसे कब नहीं है आप चाम तो अफेक्ट के जिलिया है सर अपी भी नहीं लग जाए कि आप सामने है अच्छा कोने दीजिए मेरे को यकीन नहीं हुआ परली बात लोग आप नहीं बुलाया तो सर एक बार लगा कि आपसे ही बात करने का मौका मेलेगा डेफिनेटी हम लोग फ्रंट फूट में आ जाएंगे और हमारा जो सब का एक गोल है वो आज वेलिडेट हो गया सर वो गेमिं की जीत हो गया सर आप बुलाएं वो आज इंडस्टी जीत हो गया पुड़े जीत बाले नाशनल क्रियेटर अवर्ड वाता इवन उस ताइम को भी हमें यही लगा था कि फाइनली इतने सालों के बाद ऐसे लग रहा है कि ग्रियेटर्स रहा है जो हम यूट्यूब पे करते हमें लगता था कि हमारी लोग देख रहे है आपके इप्ते बुर राट बने के मैं भाती आशनल रहा है तो मैं और यम की बात कर रहा हूं तो मैं C1 का पढ़ाई कर रहा था, मैं C1 पाइनल्स तक पहुचा था और मैं CFA और FRM की भी लेवल बन दे चुका था मैंने माता-पिता से एक साल का ब्रेक मांगा था पने पढ़ाई से गेमिंग की करियर को परसीव करने के लिए जब मैं 2018 मैं स्राट के मैं सोच के बुछा था कि एक साल मैं गेमिंग में पुरा दूंग और कुछ बनने की कोशिश करूँगा तब परिवार में क्या रेक्शन आया सर क्योंकि मैं पढ़ाई कर के रखी तो में पस बैकक बहुत स्ट्रॉंग था कि गेमिंग में कुछ नहीं करता कि वापस जा के पढ़ाई कंटीनु करता तो उसलिए मातापिता हमेशा सपोर्ट की इस तीज को और मेरा गोल यही है कि मैं गेमिंग को इंडिया आगे बढ़ और कोई आपको देखेंगा तो कहेंगे यार यह तो अंचे इंसान इसको ठक कैसे बोगए सर वो चीज लेकिन एक निम अच्छे की गेमिंग में थोड़ा नाम बना लिया है तो गेमिंग वाई लोग अब थख से अच्छे नचर से मुझे देख रहे हैं थख से थख थख प एक प्राइवेट स्कूल में तीस साल तक उनने बस कंड़क्टरी करी थी ताकि मैं और मेरी दीदी को वो स्कूल में पढ़ा सकें मैंने थोड़े टूशन पढ़ाने स्टार्ट करें बच्चों को एक दो जॉब्स लेरी फिर अपना खुद का कंप्यूटर बनाए एक सर आर जाते हैंने आपको एक्ट ही करनी पादिए थोड़ी बहुत ताकि वीवर से बढ़े किशते हैंने करर नी तो पर देज को एक स्तर पर ले जाना चाहते हो बहुत तो वैसे ही मेरा भी था उनलब मैं भी कुछ ऐसा करूँ कि दुनिया वाहई वाही करे मेरा नाम नमन माथुरे और लोग मुझे मॉटल के नाम से जानते हैं मैं पला बड़ा मुंबई में हूँ नभी मुंबई में और जब मैं चार साल का था मेरे पापा गुजर गए ते मम्मी ने मुझे और मेरे बड़े भाई को रेस किया उन्होंने टिफिन सर्विस किया सब कुछ किया और 2015 में मुबाईल आ गया था हाथ में तब तो शुरू किया था खेलना पहले तो स्कूल कॉलेज में दोस्तों से बाते करते ज़ते पता चला होगा मैं गेमिंग में को खुद से वो यूटूब देखके आया था मैंने उल्टा दोस्तों में फेला दिया था कि यह जिने देख रहे हिंके कमेंट सेक्षिन में सारे इंडिया यह सब जो दुनिया भर के अच्छे अच्छे खलाडी है सब ज़ते करें इंडिया थी को हुद गया थी जो दिखते थे इंडिया और मैंने सोचा की क्यों भी इसा कोई वीडियो बनाऊं उंसे इंस्परेशन लेकर और अपलोड करूं और मैंने वो डियो 2018 में अपलोड किया और वो इंस्टेंट यही वीडियो जो उस सोच से बना वाइरल हो गया उसके बाद मैंने इस पोट में रेप्रेजेंट किया इंडिया को अनिमेश से मिला 2018 में हम लोग ने कंपनी भी शुरू की अपनी से टुएल इसे टुएल मोटल नाम कैसे रख लिया अरत में दो लोग इंमोर्टल की बात करते हैं लोग सब जगा मैं देख रह गाव से हूँ मैं एंपी में ही चिन्वाड़ा के जगा है इंगाव के अकवास में है तो मैं वहां के रहने माली हूँ नुचे गेमिंग में इंटरस था बट घर पे फैजलिटीज नहीं थी त्वेल तक भी हमारे पस घर पे पोन में था खुद का तो गेमिंग में थोड़ सब्सक्राइब करते हैं तो मेरे पास भी 100-200 ऐसे जड़ियों के मैसेज आते ही हमने आपको देखके स्टार्ट किया तो सब्सक्राइब करते हूँ मेरा नाम मिथेलेश पातन का रहा है मेरा गेमर नेम मिथपाथ है मैंने जो ट्राइ किया है कि हमेशा से यूनीक कॉंटेंट देना है और इसी के वाज़े से लोग मुझे पसंद करते है तो गेमिंग, एंटर्टेंबेंट, मिमिक्री यह सर मिलके मैं बनाता हूँ मेरे तो टेकि विए थिस बन फे बेस्ट आवर्ड तो इंटर्नेशनल का टेगरी में इन अगेम ने लोग आपको नेम नाम की एक गेम है उसमें कम्पेट कर रहा हूँ तो भूज में यह बिमारे कहा सा है यह तो ऐसा है कि हर कोने कोने में पहली हुए अभी तो लोग आपको कश जानते हैं कि एसे कुछ कर रहा है आप हां अभी तो मतलब बहुत सारे लोग जाना परता था नहीं अभी तो अभी तो मतलब इनीशली तो किसी को पता नहीं का बट जब से यह मेडल हासिल गए तो अब से काफी मतलब कहे तो सब पहचानने लगे है हलो सर मेरे नाम है विनेश और लोग मेरे को इसके रहसिया से जानते हैं और मैं बैंगलूर से हूँ और मैं एक प्रोफेशनल एसपोर्ट्स अथलीट हूँ जो मैं जब से कॉलेज में गया दोस्त लोग ने मेरे को गेम को इंट्रडूस किया और जब मैं खेला अचानक से उदर जो भी लोग खेलते हैं उन सबसे अच्छा खेलने लग तो मेरे दिमान में आया कि यह चीज मेरे को असली में मजा आता है करने में और इस पे मेरे को कुछ बढ़ा करना है मैं जब 17-year-old था मैं इंडिया को रेप्रेजेंट किया 2017 इंडोनेशा में तो जब मैं मेरा स इसाब रिलेटिवस बोलती बना है उस लाइक दखतक और राधा पूरा की क्या बात करो उनके सामने बात जब मिला जो भी मन में है जो मेरा स्टोरी है जो मेरे को जानता है वो सब बोल दिया मैं उनके सामने एक साथ आप लोग कितने घंटे खेलते हैं कंचिवरों आइधिंग एसपोर्स एथलीट जो होते हैं वो दिन के 6-7 घंटे प्रैक्टिस के देंगे वो उनकी पूरी रूटीन होती है वो दिन में उपनेकार समये गेन का समये डायेट सब कुछ होते हैं कंटेंग क्रीटर का अगर बना बताओ तो आई थिंग सब लोग ऐसे होते हैं कि दिन में 12 गंटे से रहे हैं और फिर हो सकते हैं वीडियो बनाने में वो दो गंटे ही बन गे या पिर दस दिन तक नहीं हमारे देश में क्रीटिव के दुरुष्टी से गेम के दुनिया में कांटिविशन के इतन किसी में बनानी है मैं शाओ को जाता हूँ कि इंडिया में इतना सस्ता है इतना मतलब अच्छा है इवन फॉर एक्जाम्पल अगर गेमिंग बाजो में रखे तो एक्जाम्पल यूपी आईवी यूपी आईवी इस अलतो सिस्टेम जो बाहर इतना अच्छा नहीं मतलब को को यह मालूम है कि हमारे हां इंटरनेट इसना स्वस्ता है उसी के कारणों के लिए अपरचनिटी बगी यह पता है विल्कुल सब्सक्राइब को सबसे पहले वोलेगा फ्री इंटरनेट आप जो भी बैठा है हम सब हमारी शुरुबारती ऐसे वह है इस तरह से फ्री इंटर आप देखो जो गेमिंग है पांक से शह साल पहले ही भूम उनी शुरु हुई दोज़ा उन्निस में आई थिंग मैं बोलता हूं कि गेमिंग काफी स्पीड पकड़ी रफदार पकड़ा और दोज़ग एक ऐसी गटना बताईए किसी के साथ आपको गेमिंग के देन मैं हाँ और एक स्पार कर गया है ऐसा को यहार पापा है मेरे तो लाइव चैट में आया था लड़का बोला था कि मेरा ब्रेक अप हो गया तो मैंने वोला था कोई बाद नी तरह भाई तरह साथ है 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 देखे मान लीजे कि मैं एक बिलको स्टूडेंट हूँ और मुझे कुछ मानूम नहीं है यह गेमिंग की दुनिया क्या है परसेप्शन का ही मुझे पता है जो ही है बच्चे टाइम खराब करते हैं पता नहीं दिन भर उसी में बैठा रहता है मुझे आद है मैं इस अध्या पर चर्चा कर रहा था तो मैं इसे कहा यह कुछ बच्चे ने मज बच बुलर पूस यह मैं गया तो यह पभजी वाला है कि हो तो मुमें तो जब आपने यह पब जी बोला था तब मैं उस समय पव्जी में रेप्रेजिट कर रहा था इंडिया पो और मेरे तब मैं इतने उस रेप्रेजेंट कर रहा था तो वो सबको पता था तो कहीं आपने मुझे तो नहीं बोला हो यह डाउट आगया सबको ये एक ऐसा च्छेतना है जो अनून है ऐसी स्थिति में क्या आप लोगों को क्या अनुभावात है जब बच्चों से बात करते हूं के प आपके वीडियोज देखते रहते हैं तो मैं अजया फिर वो काम भी आपी को कहते हैं बहुत बार निवस में देखना है कि पेरेंस का ट्रेड़ेट कर्यों करके बच्चों ने गेम्स में इंगेम पैसे होते है वो लिया और वो चीज बहुत बड़ी निवस हो जाती है उसस से अवेरनेस बहुत कम लोग के बास है हर में ऐसा लगते हैं विजय से स्पोर्ट एक अक्टिविटी जरूरी है या डांसिंग सिखना माब आप चाहते हैं बच्चे को आना चाहिए वो भी एक व्यक्तित्पर के विकास का एक हिस्सा है लेकिन ऐसी चीजों को प्रतिश्ण मिलने में सदियों की एक पुर्शार्त रहा है अगर देखने जाए हमारा बेश स्पोर्ट में हमेशा बहुत आले रहा है आज की दिन भारत का वन ऑफ दा मोस्ट पॉपिलर स्पोर्ट क्रिकेट है पर अगर 1983 वारी वर्ल कप नहीं जीती तो में भी सब लोग उतना करके नाम कमा है तो सार आज कोई गेमिंग के लगर यह कूछे कि यह क्यों करने तो मैं उनको यह जवाब देता हूं कि इसको आप साइड हसल रखी जो लोग सोचता है अन और्थोडॉक्स है बेकार जीज है ताइम बेस कर रहे है लोग अपना उसको करके आप प्राइम मिन अभी हम लोग त्राइम मिनिस्टर सर की रेजिदेंस में तो वहां तक जाके उनसे बैट के एक राउंड टेबल में बैट के उनसे बाते कर सकते हो तो वह बहुत अन्रियल था और लोग अब गेमिंग को एक अलग नज़रिये से देखें कि हाँ यह भी कुछ है और इसमें कुछ करा जा सकते हैं इस गेमर मैं कहूंगा कि यह मैं इंपोर्टेंट चीज जो पीम सर ने मेंशन की की डाउन दे लाइन ग्रो करना है इंडेस्ट्री को तो उसमें पेरेंट्स का इंवल्मेंट बहुत जरूरी है उनका वही पैरेंटल अडवाइस पैरेंट्स की सपोर् दुरुष्टी से मुझे बताने जैसे कोई चीज आपको लगती है यार आपको किस मन में प्रस्टन है तो आप क्या कोई रेगुलेटरी बाड़ी हो सकती है रेगुलेट सब्द ठीक नहीं होगा वन्ना सरकार का स्वभा होता है हर चीज में हाथ डालना सरकार का मुल नेच दूसा है आप चीज को समझो समझ करके हमारे देश की रिक्वार्मेंट के इनुसार उसको मोडिफाय करो उसको कुछ कानून नियम यवस्था के अंदर ठाचा मेहलाओ उसकी प्रतिष्ठा बढ़ाओ अगर प्रतिष्ठा बढ़ जाती तो फिर बुरा करने वालों को बहु खुल खिल गर जाए उसको मुशबत के समय शर्कान मिलनी चाहिए तीज जो डफिनेटली करा जा सकते है इस ओब बिजनस के लिए सर इस्पोर्ट्स को अइडिनिप्ड़ाई किया जाए इस्पोर्स को बहुत टेक्निकली जैसे आइन्टीफाईई हुए एक अलग सईडिव यह स्किल बेस्ट गेमिंग है इसमें कोई पैसो का गेम में पैसे लगा के पैसे जितने वाला खेल नहीं है तो अगर वह इंटिफा हो जाती है और सबको पता चल जाता है यह अगर अगर बंदिस आएगे तो नहीं होता है क्या आपको एफेस करना पड़ता है गेमिंग एंग गेमिंग गेमिंग इन दोनों की लड़ाई आपके सामने आती होगी तब आपके से हैडल करते हैं मतलब वह ऐसा समझते है कि हम जो काफी अलग रहती है बट वह ऐसा नहीं है वह हम कह सकते कि चैस जैसी एक कॉंप्लेक्स गेम्स हम मोश्ली खेलते है इसमें बहुत सी मेंटल स्किल्स भी चाहि आप लोगे काम कीजिए यह चो क्या समस्या है कि मुझे कभी मेल कर दीजिए और यह ओफिस में एग्जेट निगा पॉर्ब्लेम फेस करते हैं इसर लाइक पेरेंट्स को जब उनके बच्चे लोग बोलते कि गेमर बनना है पेरेंट्स लोग को समझ में नहीं आता है कि एक गैंब्लिंग भी समझ जाते हैं तो उसके रिगार्डिंग मोधी जी बहुत अच्छा एक्स्वानेशन किया कि गेमिंग अलग होता है गैंब्लिंग भी अलग होता है और हमने भी बहुत सारे चीज़े एक्स्प्लें किया अब इतने सारी मातरा में बच्चे जूड चुके और उनको आप रोक नहीं सकते हैं तो उनको आप सही रास्टे पर ले जा सकते हैं तो आपको लगता है डू जैंड लोंग को बोलता हो बह्या मुझी आपके जैसा बनना है तो मैं तो साफ बोलता है अगर तुम्हें मेरे जैसा बनना है तो जैसे मैं चला वैसे चलो मैंने कॉलेज किया, कॉलेज के साथ किया, मैंने जॉब करी, मैंने जॉब के साथ किया, जब तक नहीं चला मैंने ऐसा नहीं करा कि सब दुनियादारी छोड़ गए मैं बस लगे रहा कि यही काम करेगा यही काम करेगा आज की ताइम पर गेमिंग एस्पोर्ट्स मतलब उसमें दो कैटेगरिया जैसे एस्पोर्ट्स में आप कंपीट करते हो और कॉंटेमिशन में ऐसा है कि हम गेम के जो मैं समझ रहा हूं आपकी बातों से तीन स्टेज एक तो है जो गेम खेल लेगले आने वाला कि दूसरे वो लोग है जरा क्रियेटिव माइंड के हैं तो उस गेम उसका लाइव स्क्रीनिंग यह करते के बाद में चोड़ा वीलियो बनाना इसमें तोड़ा रंग भर देन और तीसा जो महतोपुन है कि गेम इटसल बनाना कैसी हमारी जो गेम से जो बनी है अब तक जो आई है उसकी क्या तो अभी आइधिंग 2020 में आपने स्टेट्मेंट दिया था की मेकिन इंडिया की इंडिया की इंडिया की इंडिया की आरांड गेम्स बनाना यह प्रमोट कर तो उसके बाद आगिंग काफी इंप्रुपर्मेंट आय ह। उसमें ओर जो वो पूरी इंडिस्ट्रिय उसमें भी काफी स्कॉप बढ़ा है। इन्दुस्तान की कौन सी थीम है जो लोगों को आकरसीद कर रही है या आप लोगों को लग्टाइग यह क्लिक कर सकती है जो वेस्टन व्ल की आती उसमें तो मारो काटो दोडो भागो यह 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 ज़िए हमारे पंचुत अंत्र है ज़ा कभी किसे ने उसमें माइंड अपलाय किया है अभी डेवलोपमेंट में जो बोर्ड गेम्स हमारे पूरा ने खेले जाते हैं जैसे जैसे अश्टो चोकडी करके गुजराती में चोटे से तब से वो गेम खेल रहे हैं तो अभी उसके जो है वो डीजिटल वर्जन से दुनिया में अलग अलग तरीके अपनाए हैं मैंने दुनिया के सामने अलग विश्य रखा है मैंने कहा है मिशन लाइफ और लाइफ सब्द से मेरा मतलग है लाइफ स्टाइल फर एन्वार्मेट अगर माल दीजिए में एक ऐसी गेम बनाओ जो क्लाइमेट की चैलेंज को क किस दिस रास्ते से जाएगी कि सब्स्थिंद केना सबस्क्राइल फեुब तरो नइवन स्ट्चन विश्य को लेकर गेम बने और हर बच्चा क्रफेश है भारत के जो बैलु नए पीडिंग उसको जीना सिखे उसका मार्वास में आख और उसको बैट्ग्राउं जैसे हम सभी को गेमिग इपनसेस का जाता है वैसे आप इंडिया के सबसे बड़े इंटिवेंसेर है जिसके बार सब संके मानते है अब आपकी बार बाहर आगी तो मुझे लगते हैं 100% लोग इस वे में सोचेंगे तो यहां पर जो आप कहे रहो ना वैसे एक केटेगरी जैसे शूटिंग गेंस हो गए वैसे एक केटेगरी है एक गएम्स को चेंगे जिसमें जैसे आपने जो गलोबल प्रब्लम्स बता है यह फिर ऐसे चोटे-चोटे जैसे आफरिका में ऐसे बहुत सी कंप्री से जो करने के लिए यह वहां के कोई जो लोकल इशूस है उसको अवेरनेस उसके लिए बढ़ाने के लिए ऐसी गेम स्पेसिफिकली स्टूडियो बना गे एसे गेम इंडियन स्टूडियो भी केच अप कर सकते हैं मुझे विष्वास है कि डाउन दर लाइन दो तीरिंग साल में तरह से गेम आएंगे और वो आगे जाके पोपिलर भी होंगे जो कहेंगे हम की सिर्फ इंडिया के भी नी बट ग्लोबल प्रोब्लेम्स को भी अग्रेस करेंगे मुझे उनकी एक बात जो बहुत अच्छी लगी है और शायद मैं भी उस चीज को बहुत जादा केरी फोवड करो अपने ओडियन्स तक भी पोचा हूं वो यह रहेगा कि आप गेम डेवलपमेंट में घुसो थोड़े से ऐसे गेम्स डेवलप करो जो हमारे कल्चर या इन सब चीजों को देखकर ऐसे गेम्स बनाओ और उन चीज को हम लोग पुछ करने की पूरी कोशिश करेंगे तो इस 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 संथिंग डेवलपर्स हैं उनको इन्वारमेंट पर फोकस कर के इंडिया की एसे गेम बनाना शे इसमें इन्वारमेंट और हमारे जो अमारे जो सब्सक्राइब ध्यान देने के लिए आई तिंक मुझे बहुत ही अच्छा लगा क्या ओपन सोर्स गेम का होता है कि गेम है उसमें दो चैप्टर किसे और ने जोड़ दिये दो स्टैप्स किसे और ने जोड़ दिये क्योंकि आप जो कहते हैं जीश की उमर कम होती है हां उस को जो मॉर्टय उसको इंवाशन बनाना तो फिर हमें ओपन सोर्स करें और चिजों को जोड़ने कंव कुछ को फो हो सकता है कि मान दीजय मुदा हमने हनमान के कारेक्टर के ऊपर कोई बनाया तो लोग्सों कना उपन सोर्स है आप हमान के नई नही चीजों कर लेके इसका नहीं नहीं पूछ जोड़ते जाते हैं सार हम लोग में वैसे थोड़ा खुछ आपके लिए सोच के रखाते हैं कि हम लोग इतना कुछ सिख़्ाइब को अपको गेमिंग का थोड़ा डिक्शनरी आपको सिखाना चाह रहेते तो सार एक गेम है जो मिट्पेट आप समझादे हम लोग क्या करेंगे सार के सब्सक्राइब कर सकते हैं अब देखे सरकार में जाएगे तो सरकारी जो अधिकारी होंगे वो शौट फॉर्म में ही बोलेंगे अब हमें बताएगा क्या आप कौन से सेंटेंस में उसको यूस करेंगे अजा है मेरा एक शब्द है पी टू जी टू तो मेरा वो पी टू जी टू सब्द ये है प्रो पीपल गुड गवानांस पी टू जी टू अच्छा एक और है नूब नूब का मतलब होता है कोई ऐसा जिसको कुछ बहुत मेहनत करने के बारे देखिए मैं चुनाव सभा में अगर बोलूंगा अब लोग शोट होगे मैं किसके लिए बोल रहा है अगर बोल गूगा आप लोग वोगे उसके लिए बोला है तो यह तो खेर आप गेम में इस्तमाल कर सकते और आप कहीं भी इस्तमाल कर सकते हो ग्राइंड मतलब सर महनत करना हो गया बेसिकली जैसे अगर मैं माइनक्राफ्ट खेलता हूं तो मुझे उसमें एक एक चीज शी अगर बोला जाना है तो वह फोन इदर ऐसे चोड़के जाएंगे तो मतलब यह में हार जाएंगे तो टीम मेंबर आखे हमें अगर हम चाहते कि टीम मेंबर को समझे कि सुदो मैं जा रहा हूं लेकिन मेरी जगा तुम लोग लो तो हम लोग एक लिगते हैं अवे फ्रॉम की बोर्ड मतलब मैं नहीं हो पर तुम लोग संवाल लो तो यह दूर को कह कर जाते हैं इतने अगर हमें तो एक कीशने बताई है अब चाहिए अब मेडिया में सब आता है वो सथ बत वाजो है मलब सरा अब हमें अब जब सरावी जए अब कर निया कि जाना लोगों के लगे गिए अच्छार को मुझे याद है मुझे बहुत चीज बार के ती यूट्यूब फैन फैस्स ने आपने जब सर्ग सिंपल चीज़ मोई लाइक शेयर सब्सक्राइब सब लोग पाग रहे हैं हम लोग सब गेमर्स के नाम है, सर का कोई नाम नाम पाइब सर अभी कुछ आपके साथ गेमिस चाहिते है आपके सब गेमर्स को आज कुछ हो गया है मतलब फर्स्ट गो में जी सहाब से उनने किया वीवर माइंड ब्लोन आपके सब गेमर्स को आज कुछ हो गया है वाव यह यह देखे राइट नीचान है ना अच्छा है यह लेकिन सब आप लोगों से ट्रेनिंग लिया यह देखे राइट नीचान है ना किसी को नहीं मिल सकता है उतना मुश्किल है मिलना जो मोका हमको मिला तो तो इस बी बेस्ट मोमेंट आप मैं लाइफ वेर वी प्लेट गेम्स अब अंदर चले जाएए यह से देखे आप यहां पर आगया आप स्पीड भी बढ़ चुकी अब मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि यह एक इंडेम गेम है फर्स ताइम मतलब सवर केल रही है एक इन माद बूर आजडा में रहाए बागोज़ पिलो विजिया उनको अगे बंढ़ना होता है यह देखे उसेकि अटाइफ अधा अब इनको पहला हत्यार अपन मिल चुका है अब यह लेकर वह आगे लॉड विष्णू एंड मादुर्गा के गाइडेंस से अपने भाई को बचाएंगी यह पूरे गेम का शुरुवात और पहलू है एक बात तो है हम लोग इतने टाइमस में इंस्पायर कर रहे लोगों को गेलिंग करने के लिए आज आपने हमारे जितना इंस्पायर एक दिन में कर दिया यानि आप लोगों कितना समय जाता होगा इस में देखता हूँ सर आपको कैसा लगा आज केमर से बात करके मैं अभी नया हूँ इस दुनिया में मैं बहुत सोचूंगा इस पर युवापीडी का भला भी हो और इसका एक पॉसिटिव क्रेटिव उप्योग कैसे हो मुझे ऐसे मैं चाहता हूँ हमारे लोग इसमें आगे जाए और हम दुनिया में चीज़ों को लेके जाए सो सर अभी हम लोग स्टम्भल गाइस करके गेम खेल रहे हैं तो कोड है रूम कोड है सबका 982 981 Okay join everyone join ... इस गेम में characters होते हैं जिनको आगे-ागे जाना होते है race होती है, obstacles होते है आपके character का नाम dependency आ यमिटम्निई आ यह जोते के हाँ यह gwिरत है यह सउर आपको character और यह jump button है में पुरा दिमाख अ पाऊंग उड़ों कर शरा द दастे ऐसे उपपर के तरफ की दूँए चली fandउ चली सब जाने सदी जाए जैसे लहांब बलो बटन दबाएं आपको जाए कि आपको जैसे प्टन भाईग है assign हासि शोल चीट शोल मुच्छाहल के लुए भालत मचाय करे मुझे शानना लगे आप लोग कुछ चीजे लाएते हैं आप से साइन करने के लिए जो हमारे गेमिंग चे जोड़े आप दोल मिनिट विराजमान हो जाते तो टेबल पे पॉर शॉर नमो उपी आप लोग ये काम चुरू किजिए हारे को कहिए कि खुद की सिगनेचर अपनी मात्रु बास्ता में करें लोग अप गेमिंग को एक अलग नजरिये से देखें कि हाँ ये भी कुछ है और इसमें पी कुछ करा जा सकता है ये पहला दीजिए कर अच्छा है इसको पहनो गए आपके संदमीसिक ऐसे पोड़ाजी में अबो इसे गेम में अब टारू जरू भारा इसकिए अच्छा है फुली. ये ये आपके ये टेली खुदू लिए अपार गेमिंग्गेमिंग्जे मारत चुद आपको के इसमें फरनेशा इसके फुरूंस थारा थायू, उन्से मिला हमाई आटे दुकित नियुकत नियुकता है झाल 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 झाल